नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG ACADEMY A2Z में। जय दोस्तों, एक बार फिर से लेकर के आया हूँ मैं old question paper, previous year question का जो है आपका MPTET 26 February 2019 का जो क्वेश्चन पेपर है वो लेकर के आया हूँ। फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर है। बहुत दिन से आप लोगों से मुलाकात नहीं हो पा रही थी किसी कारण से। आप जानते हैं कि इस समय कोविड का बहुत चल रहा है, लॉकडाउन भी चल रहा है, काफ़ी समय से चल रहा है जी। अब आप लोगों ने पढ़ाई तो की नहीं होगी इतने दिन में, बहुत कम बच्चे हैं जो भी पढ़ते थे। तो आज test हो जाएगा आप लोगों का कि तीस क्वेश्चन यहाँ पर आपके रहेंगे, तीस के तीस में से आपके कितने सही होते हैं वो आप ईमानदारी से कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए। और ऐसे कितने बच्चे हैं जो कि मैथ की क्लास चाहते हैं कि एडवांस मैथ, ये MPTET level की तो मैंने क्लास बहुत सारी करवा दी हैं, उसके साथ साथ एडवांस मैथ को कितने बच्चे हैं जो चाहते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर, कर दीजिए, ताकि ऐसी मैथ स्पेशली करवाऊंगा कि जो कि बिल्कुल जीरो से लेकर के हीरो तक, जीरो से हीरो हीरो बनाने वाली मैथ, मतलब एक पॉइंट भी नहीं छूटेगा आपका कि कोई से भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दो आप, जिसमें मैथ पूछी जाती है हर एक एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रहेगा। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ, व्यक्ति बिना किसी अंतर्निहित मानसिक प्रकरण के पैदा होते हैं और इसलिए सभी ज्ञान अनुभव या धारणा से आते हैं। इस धारणा को खाली स्थान के रूप में संदर्भित किया जाता है। ठीक है, ये इस इस धारणा को किस रूप में वर्णित किया जाता है? मासूम नोटा या फिर मासूम मना स्थिति, मासूम पहला या फिर मासूम नोवस। तो इसका ये क्वेश्चन पहले भी एक बार पूछा जा चुका है, रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, तो इसका सही जवाब क्या है? दूसरा, कौन सा? मासूम मना स्थिति, ताबुला रासा, इसका सही जवाब हो जाएगा। दूसरा इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन रिपीट हो जा रहा है, मैं बता रहा हूँ कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं काफ़ी, तो आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, इसके बाद उसका आंसर कीजिए। यदि गलत होता है तो उस क्वेश्चन को आप अपने डायरी में लिख लीजिए जो आपका क्वेश्चन गलत हुआ है। एक्चुअल में जो क्वेश्चन आपसे बनता है उसी क्वेश्चन को आप छोड़िए, बाकी जो क्वेश्चन नहीं बनते उनको स्पेशली नोट डाउन कीजिए कि जैसे कि इस क्वेश्चन को दूसरा क्वेश्चन देखिए, सभी अधिगम समानता कुल मिलाकर सफल होते हैं जब खालिस्तान किया जाता है। तो इस प्रकार का जो क्वेश्चन, इस क्वेश्चन लिखिए, सिर्फ आपको इसका आंसर लिखना है, ऑप्शन नहीं लिखेंगे तो चल जाए। कब सफल होते हैं? संसाधन संपन्न होने पर, विद्यार्थियों द्वारा स्वनिर्देशित होने पर, या फिर प्रौद्योगिकी का नेतृत्व नेतृत्व के द्वारा, या फिर शिक्षक का नेतृत्व द्वारा। तो कोई सा भी अधिगम तब सफल होता है कुल मिलाकर के जब शिक्षार्थियों द्वारा स्वनिर्देशन किया जाता है। यानी कि कोई सा भी अधिगम यदि आप बच्चों को दे रहे हैं सीखने के लिए, तो जब वो अच्छे तरीके से जब सीखते हैं जब वो स्वयं उसका निर्देशन करते हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन देखिए। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी कक्षा प्रबंधन की तकनीक है जहां नकारात्मक व्यवहार प्रदर्शित करने वाला एक छात्र शेष कक्षा से अलग हो जाता है? कैसा है? शेष कक्षा से अलग हो जाता है। तो तुष्टि तकनीक या फिर परिसम परिसमाप्ति तकनीक, शारीरिक दंड तकनीक या फिर समय समाप्त तकनीक। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? चौथा, time out technique. Time out technique में कई बच्चे क्या होता है, बहुत स्पीड से लिख लेते हैं या फिर जो भी उनको जवाब देने होते हैं बहुत जो वो, वो फास्ट फॉरवर्ड होते हैं, यानी कि बहुत जल्दी सोचते हैं और बहुत जल्दी बात कर लेते हैं, बहुत जल्दी बोल देते हैं, अपने निर्णय सुना देते हैं, उनके उत्तर देते हैं। लेकिन कुछ बच्चे जो होते हैं वो थोड़ा सा समय लेकर के सही आंसर देते हैं। तो इसमें जो बच्चे थोड़ा सा समय लेते हैं ज़्यादा, वो पीछे रह जाते हैं। तो क्या है, नकारात्मक व्यवहार प्रदर्शित करने वाला एक छात्र शेष कक्षा से अलग हो जाता है। क्या शेष कक्षा से वो क्या है, अलग हो जाता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? चौथा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण के अभिव्यक्ति विधि के बारे में सत्य नहीं है? अभिव्यक्ति विधि के बारे में क्या है, सत्य नहीं है। स्पष्ट रूप से यहाँ पर देखिए, सत्य नहीं। अवधारणा का प्रदर्शन प्रयोगों क्रियाकलापों पर केंद्रित होता है। इसका उपयोग बहुसांस्कृतिक कक्षा के लिए किया जा सकता है। शिक्षार्थियों को सम्मिलित होने का एक अवसर मिलता है। इस विधि द्वारा सभी विषयों को कवर किया जा सकता है। देखिए, यदि आपसे इसमें पूछा क्या है, सत्य नहीं है, ठीक है, तो सत्य नहीं है क्या, अभिव्यक्ति विधि जो है इसमें सभी विषयों को कवर नहीं किया, वो सभी विषयों को कवर नहीं किया जा सकता, इसीलिए क्या है, सत्य नहीं है, इसलिए क्या है, इस विधि द्वारा सभी विषयों को कवर किया जा सकता है। ये क्या है, गलत है। जिसमें क्या है, कोई एक विषय जो कि व्यक्ति बोलता है, जिससे अभिव्यक्त करता है, वही सब्जेक्ट होता है, इसलिए इसमें क्या पूछा सत्य नहीं है, तो ये ऑप्शन, चौथा ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा, सत्य नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, तो आपको बिल्कुल उंगलियां फेरते ही बन जाना चाहिए, जैसे आपने क्वेश्चन देखा वैसे इसका आंसर। एक 20 साल की लड़की की मानसिक आयु 12 साल है, उसकी बुद्धि लब्धि निकालिए, कितनी होगी, 100 होगी, 125 होगी, 60 होगी या फिर 65 होगी। आपको बताया कि मैंने सबसे पहले आपको मानसिक आयु लिखना है, ऊपर मानसिक आयु, नीचे लिखना है आपको कालानुक्रम आयु या फिर वास्तविक आयु लिखना है, और गुणा कर देना है आपको 100 का गुणा कर देना, ठीक है। तो 20 एकम 20, 20 पंचे 100, 5 आ जाएगा यहाँ, यहाँ 5 और 12 का गुणा हो जाएगा तो 12 पंचे कितना हो जाएगा, 60। तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, सही हो जाएगा। इस प्रकार से आपको याद कर याद रखना है। बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं और इस प्रकार से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है छठवां, वह स्थिति जिसमें कोई व्यक्ति जागरूकता खो देता है और अपनी स्वयं की पहचान को छोड़ देता है, खाली स्थान के रूप में जाना जाता है। ऐसी स्थिति जिसमें व्यक्ति क्या होता है, जागरूकता तो खो देता है और अपनी स्वयं की पहचान छोड़ देता है, आघात कहा जाता है, दमन कहा जाता है, या फिर अभिघात कहा जाता है, या फिर फ्यूग कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, तो इसलिए आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। वह स्थिति जिसमें कोई व्यक्ति जागरूकता खो देता है और अपनी स्वयं की पहचान छोड़ देता है, उसके फ्यूग कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? फ्यूग कहते हैं। ठीक है, तो इसको इस क्वेश्चन को स्पेशली नोट डाउन कर लीजिए अपनी नोटबुक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन, क्या देखिए क्वेश्चन क्या दिए, जिस तरह से कोई व्यक्ति अपने मस्तिष्क में किसी भी जानकारी को प्रस्तुत करता है, यह उनके निम्न का उदाहरण है। व्यक्तिगत अभिलक्षण का, संज्ञानात्मक अभिलक्षण का, भावपूर्ण अभिलक्षण का, या फिर शिक्षण अभिलक्षण का।
तो कोई भी व्यक्ति जब अपने मस्तिष्क की किसी भी जानकारी को प्रस्तुत करता है तो वो किस चीज़ का लक्षण है? कॉग्निटिव। यहाँ पर कॉग्निटिव वर्ड लिखा हुआ है, कॉग्निटिव कैरेक्टरिस्टिक मतलब संज्ञानात्मक अभिलक्षण का है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? आठवां क्वेश्चन है बुद्धि परीक्षणों के जनक है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। यदि आपने इसके पहले के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो हल किए होंगे तो बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। कौन है? फ्रांसीसी गाल्टन, जेम, जेम्स कैटल है, अल्फ्रेड बिने या फिर कार्ल पियर्सन है। तो बुद्धि परीक्षणों के जनक अल्फ्रेड बिने है। कौन है? अल्फ्रेड बिने। ठीक है, अब ये कहाँ के थे जी आप मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर दीजिए, क्योंकि इनके बारे में तो बहुत कुछ बता चुका हूँ। तो ये अल्फ्रेड बिने कहाँ के थे वो आप मुझे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर दीजिए। जिसका भी सही जवाब होगा उसका कमेंट को मैं पिन कर दूंगा, तो सबसे पहले वो शो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीडीडी एक विकास संबंधी अक्षमता है जो खालिस्तान देखने को मिलती है। जीडीडी जो क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि जीडीडी क्या है? एक विकास संबंधी अक्षमता है। किस उम्र के बालकों में ये देखने को मिलती है? पाँच वर्ष से छोटे बच्चों में, बारह से चौदह वर्ष की आयु में, पाँच वर्ष से अधिक के बच्चों में, या फिर अठारह वर्ष से ऊपर के बच्चों में। तो जीडीडी जो एक विकास संबंधी, जे जे भी क्वेश्चन पूछा जाता है जीडीडी किस प्रकार की समस्या है, तो ये क्या है? विकास संबंधी समस्या। तो ये भी आपको क्वेश्चन याद रखना है। और इसी पर ये क्वेश्चन जो पूछा गया है, ये देखिए, जे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पहला हो जाएगा। पाँच वर्ष से छोटे बच्चों में विकास संबंधी जो समस्या होती है उसको जीडीडी कहा जाता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा? पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दसवां क्वेश्चन देखिए, यदि बच्चे की कालानुक्रम आयु और मानसिक आयु पंद्रह वर्ष है तो उसे किस श्रेणी में वर्गीकृत किया जाएगा? ठीक है, उच्च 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 बुद्धि या फिर सामान्य बुद्धि, प्रतिभाशाली बुद्धि या फिर सामान्य बुद्धि से नीचे। तो देखिए, यदि किसी बालक की पंद्रह वर्ष कालानुक्रम आयु है, वो मानसिक आयु, और पंद्रह वर्ष क्या है उसकी, वो वास्तविक आयु है, और उसमें यदि पूछा जाए तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी? तो पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी? सौ होगी। जबकि आपको पता है कि नब्बे से लेकर के आपकी एक सौ नौ तक की जो बुद्धि होती है वो कैसी होती है? सामान्य होती है। इसीलिए इस बालक को कहाँ रखा जाएगा? सामान्य बुद्धि में रखा जाएगा। कहाँ पर रखा जाएगा? सामान्य बुद्धि में रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, ग्यारहवां क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? पियाजे के अनुसार जब एक शिशु लगभग आठ वो सात से नौ महीने की उम्र तक पहुंचता है तो वे विकसित होने लगते हैं, जिस जिन्हें जिसे उन्हें खालिस्तान कहा जाता है। जैसे पियाजे का मानना है कि जब बालक जो होते हैं सात से नौ महीने की उम्र में पहुंच जाते हैं तो उस समय जो विकसित होने लगते हैं उन्हें किस रूप से जाना जाता है? ईगोसेंट्रिज्म या फिर व्यक्तित्व काल्पनिक, स्थायित्व, वस्तु स्थायित्व या फिर आगमनात्मक तर्क के रूप में। तो जब उनका विकास होता है तो उस विकास में कौन सा विकास होता है? वस्तु स्थायित्व। वो वस्तुओं की जो स्थायित्व होता है मूर्त रूप से देखने की बात करते हैं तो वस्तु स्थायित्व की भावना वहाँ पर प्रबल होने लगती है, वो वहाँ पर उनका विकास होने लगता है। कब? सात से नौ महीने की उम्र में, ठीक है। तो इसका तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारहवां क्वेश्चन है। बारहवां क्वेश्चन क्या कहता है? जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास खालिस्तान अवस्था पर शुरू होता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी पेशी सेंसरी मोटर अवस्था जिसको बोला जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन इसको समझने की जरूरत है। बहुत सारे बच्चों ने क्या है तीसरा ऑप्शन कर दिया है, लेकिन तीसरा क्या है, गलत है। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास खाली स्थान अवस्था से शुरू होता है। ये नहीं पूछा कि संज्ञानात्मक विकास हो जाता है, तो शुरू कब से होता है, शुरू कहाँ से होता है? तो या तो आप जीन पियाजे के ऊपर एक वीडियो बनाए हैं तो वो देख लीजिए पूरा, क्योंकि जीन पियाजे एक ऐसा topic है जिनसे हमेशा तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी अभी देख सकते हैं आप, दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसके पहले एक और परिभाषा से पूछी गई थी। तो ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर वीडियो मैंने बनाया है, playlist में आपको मिल जाएगा। जीन पियाजे सर्च करेंगे, जीन पियाजे UMANG ACADEMY तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो कब से शुरू होता है इनका संज्ञानात्मक विकास? कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो होता है वो कब से शुरू होता है? संवेदी पेशी सेंसरी मोटर अवस्था जो होती है, जो स्टेज होती है, तभी से इसका शुरुआत हो जाती है, तभी से इनका विकास हो जाता है। काय का? कॉग्निटिव डेवलपमेंट का। उसकी शुरुआत होती है वहाँ से, वहाँ पूर्ण नहीं होता है। पूर्ण कब होता है? वो होता है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में, यानी कि किशोर अवस्था के बाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवां क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन क्या कहता है? जीन पियाजे के अनुसार पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के बच्चे कैसे होते हैं? आत्मकेंद्रित, ईगोसेंट्रिक, या फिर नम्य, फ्लेक्सिबल, या फिर जटिल, या फिर सामाजिक, ठीक है। देखो क्वेश्चन तो ये है, ठीक है, इसका आंसर आपको बताना है। इसका सही जवाब कौन सा है? पहला, आत्मकेंद्रित होते हैं। लेकिन आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कितने वर्ष की होती है। तो यह भी आप मुझसे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर दें कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कितने से कितने समय तक होती है। वैसे तो सभी को पता है कि चार अवस्थाएं बांटी गई हैं। जीन पियाजे ने कितनी अवस्थाओं को बताया है? चार अवस्थाओं को बताया है। सबसे पहले की कौन है, उसके बाद कौन सी, फिर उसके बाद कौन सी, उसके बाद कौन सी है। चार अवस्थाएं आपको पता होना चाहिए और उनकी उम्र पता होनी चाहिए। तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था लिखना है आपको कमेंट बॉक्स में कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो एज होगी डैश से डैश, इधर से लेकर के इधर तक डेड डैश, वो दो आपको साल में लिखना है कौन से साल से कौन से साल तक होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन का सही जवाब कौन सा है? पहला है, आत्मकेंद्रित होते हैं। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो प्रकार से आपको पूछा जा सकता है। या तो आपको क्वेश्चन में दिया होता है कि इतने साल से इतने साल तक जो बालक होते हैं उनमें जो किस प्रकार के होते हैं, आत्मकेंद्रित होकर नम्य होते हैं, जटिल होते हैं या फिर सामाजिक होते हैं। एक क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है। तो बहुत तरीके क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। किसी व्यक्ति की मानसिक और कालानुक्रम आयु कौन सी अवधारणा ध्यान में रखती है? संज्ञानात्मक भागफल, बुद्धिलब्धि, बौद्धिक भागफल या फिर कार्यात्मक भागफल। तो किसी भी व्यक्ति की मानसिक आयु और कालानुक्रम आयु की जो अवधारणा है वो उसकी बुद्धिलब्धि, बुद्धिलब्धि की धारणा को ध्यान में रखती है। क्या है बुद्धिलब्धि? उसी से तो निकालते अपन वास्तविक आयु और मानसिक आयु से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कहता है, किसी विशेष जातीय या धर्म धार्मिक समूह के सदस्यों के प्रति प्रतिकूल रवैया को दर्शाने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया? प्रतिकूल रवैया को दर्शाने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया था? पक्षपात, नस्लवाद, दुश्मनी या फिर कट्टरता। तो सही जवाब क्या है? प्रेजोडिस, ये मतलब पक्षपात इसको बोला जाता है। क्या बोला जाता है? पक्षपात बोला जाता है। प्रतिकूल रवैया दर्शाने के लिए शब्द का प्रयोग किया जाता है वो है पक्षपात, किसी के साथ पक्षपात ना करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोलहवां क्वेश्चन है, क्या है क्वेश्चन? जटिल गणितीय समस्याओं को पूरा करने में किस प्रकार की स्मृति हो सकती है? जटिल गणितीय संक्रियाओं को पूरा करने में किस प्रकार की स्मृति सम्मिलित हो सकती है? यानी आपको यदि गणित की कोई सी भी जटिल समस्या दी गई है उसको हल करना है आपको, तो किस प्रकार की स्मृति आप उसमें उपयोग करें? प्रतिभा संबंधित स्मृति, प्रतिध्वनि स्मृति या फिर चलन स्मृति या फिर संवेदी स्मृति। तो जब भी जटिल समस्या या फिर कोई सी भी समस्या का निवारण करने की बात हो तो वहाँ पर कौन सी स्मृति आएगी? चलन स्मृति, यानी कि वर्किंग मेमोरी होगी, ठीक है। तीसरा ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। मेमोरी के ऊपर हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, मेमोरी को बड़े अच्छे से समझिए क्या होता है। वर्किंग मेमोरी जो होती है, जिसमें जैसे कि आप देखते हैं कंप्यूटर के बारे में भी यदि आप देखेंगे तो सीपीयू क्या होता है, उसका वर्क करता है, जब तक कुछ काम होगा तभी तक करेगा, इसके बाद वो बंद हो जाएगा, ठीक है। बाकी की जो मेमोरी होती है, जो हार्ड डिस्क होती है, वो तो वो नहीं करती है, लेकिन उसकी जो सीपीयू होता है पूरा का पूरा वो काम करता रहता है, इनपुट, इसके बाद प्रोसेसिंग, इसके बाद में आउटपुट। तो ये क्या होती है, वर्किंग मेमोरी होती है। उसी प्रकार से इंसान में होता है, जब आपको किसी प्रकार से कोई सी समस्या हो, उसको सॉल्यूशन करना है, उसको सोचना है, विचारना है, उसको निर्णय लेना है, तो वहाँ पर आपकी चलन स्मृति काम आती है। नेक्स्ट, चलन स्मृति आप इसको मत समझिए कि आपको वॉकिंग करनी है फिर चलना है, दौड़ना है। तो जब चलने दौड़ने की बात आ जाती है तो वहाँ पर संवेदी स्मृति आ जाएगी, ठीक है, सेंसरी मोटर, लेकिन यहाँ पर चलन स्मृति आएगी। बाकी बाकी के जो आपके मस्तिष्क से जो कार्य होते हैं वहाँ पर चलन स्मृति आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह, बड़े पांच मॉडल में व्यक्तित्व के प्रकार खालिस्तान के आधार पर विशिष्ट किए जाते हैं। सांस्कृतिक व्यक्तित्व, व्यक्तिगत विशेषता या फिर भावुक बौद्धिकता या फिर सत्र आधारित व्यक्तित्वता। तो इसमें क्या है, सही जवाब होगा इसका क्या, दूसरा, व्यक्तिगत विशिष्टता के आधार पर पांच मॉडल में व्यक्तित्व के प्रकार बताए गए हैं। कितने? पांच। कौन से आधार पर? व्यक्तिगत विशिष्टता के आधार पर। अब व्यक्तित्व भिन्नता जो है, व्यक्तित्व का मापन जो है, वहाँ पर आपको इसकी वीडियो मिलेगी डिटेल में कि कितने प्रकार से व्यक्तित्व का मापन किया जाता है, कैसे कैसे व्यक्तित्व होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के किस चरण में बच्चों में संरक्षण का सिद्धांत विकसित होता है? तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, पोस्ट औपचारिक अवस्था में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में या फिर औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। स्पष्ट रूप से लिखा है संरक्षण का सिद्धांत, संरक्षण कब करेगा? जब वो व्यक्ति उस चीज़ को मूर्त रूप से जानेगा, और मूर्त के बाद में आता है क्या आपका औपचारिक संक्रियात्मकता। लेकिन यहाँ क्या संरक्षण, यदि आपको कुछ वस्तु है, कोई पेड़ है, पौधा है या फिर कोई खिलौना है आपका, वो खिलौना आपसे कोई छीने ना, तो इसका मतलब क्या है, आप उसको मूर्त रूप से जानते हैं कि वो क्या है, खिलौना है, उससे तुम खेलते हो, बस आपको तो वो खिलौना सुरक्षित रखना है। तो उसी प्रकार से इसकी जो है परिभाषा होती है संरक्षण करने की, वो किस अवस्था में होती है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मूर्त संक्रियात्मक आप हर एक वस्तु को क्या है मूर्त रूप में जानने लगते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, थॉर्नडाइक के तत्परता के नियम को इस नाम से भी जाना जाता है। बिल्कुल नाम दिया है, तत्परता का नियम है, लेकिन उसका दूसरा नाम कौन सा है, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, कार्य प्रवृत्ति का नियम या फिर सेट या मनोप्रवृत्ति मनोवृत्ति का नियम। तो आपको मैंने ट्रिक बनाए थे, तत्परता से कार्य करोगे तभी तो प्रभाव पड़ेगा, या फिर नहीं तत्परता से अभ्यास करोगे तो प्रभाव पड़ेगा। मुख्य नियम के लिए यही ट्रिक बताई थी मैंने कि तत्परता से अभ्यास करोगे तो प्रभाव पड़ेगा, यानी कि तत्परता के जे तो प्रभाव और अभ्यास तो है ही नहीं है, ठीक है। इसका सही जवाब कौन सा है, कार्य प्रवृत्ति का नियम। कार्य प्रवृत्ति का नियम इसका दूसरा नाम है, उपनाम है, ठीक है। सेट या मनोवृत्ति का कोई नियम होता ही नहीं है, ठीक है। तो थॉर्नडाइक के अनुसार मुख्य नियम कौन कौन से हैं, तीन हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। और तत्परता के नियम को ही कार्य प्रवृत्ति का नियम कहा जाता है कि यदि आप किसी कार्य को करने के लिए प्रवृत्त हैं, यानी आपकी इच्छा है, मन से इच्छा है, तो आप वो कार्य कर पाएंगे और बिल्कुल आसानी से वो सही कर पाएंगे, जब आपके मन में क्या है, इच्छा हो और आप उसको करने के लिए तत्पर हों, ठीक है। अभ्यास का नियम क्या है, बात जितनी बार आप अभ्यास करेंगे तो उसको सीखते जाएंगे, एक ना एक समय ऐसा आएगा कि आप उसको क्या है पूरे तरीके से, पहली बार यदि आपने किसी भी बॉल को उठाया या फिर कुछ कार्य किया है, आप उसको सही नहीं कर पाए, दूसरी बार में थोड़ा सही किया, तीसरी बार में सही और सही किया, लेकिन ऐसे अभ्यास करते करते आपने क्या किया, उस कार्य में परफेक्टनेस हो गई। जैसे कि आप अभी टेट के एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, पहले आपके मुश्किल से दस क्वेश्चन सही हो रहे थे, लेकिन आपने प्रैक्टिस करते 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 आपके कितने हैं, बीस के ऊपर होने लगे, इसके बाद में पच्चीस के होने लगेंगे, ठीक है। तो ये क्या है, अभ्यास के कारण। इसके बाद में है प्रभाव का नियम। प्रभाव का नियम क्या करता है कि जब आप किसी कोई सा भी कार्य करते हो, यदि आपने कार्य अच्छा किया और तो उसका प्रभाव क्या है, अच्छा होगा। जब अच्छा करेंगे उसका प्रभाव अच्छा होगा तो आप उस कार्य को फिर से करेंगे, मतलब उस कार्य के प्रति आप कभी ना नहीं कहेंगे। लेकिन यदि उसी जगह उस कार्य को करने से कुछ नकारात्मक प्रभाव आए तो फिर आप उस कार्य को नहीं करेंगे। यानी कि प्रभाव कैसा प्रभाव पड़ेगा, नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव। सकारात्मक होगा तो आप करेंगे, नकारात्मक होगा तो नहीं करेंगे। जैसे कि ये बालकों को कुछ कार्य दिया जाता, ठीक है, बालक ने एक प्लेट उठा करके आपको दे दी, ठीक है, आपने मांगी थी उनने दे दी, तो क्या है, बालक को उस, आपने आपने उस बालक की क्या है तारीफ कर दी, तो बालक उस कार्य को करेगा। लेकिन किसी बालक ने कुछ ऐसा उल्टा पुल्टा कर दिया, तोड़ दिया, कुछ वस्तु तोड़ दी, आपने उसको डांट दिया, तो उसमें क्या है, उसको नकारात्मक प्रवृत्ति मिलेगी, वहाँ पर प्रभाव क्या है, गलत हो गया, मतलब नकारात्मक प्रभाव हो गया, तो उस कार्य को नहीं करेगा, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से तीन नियम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। बीसवां क्वेश्चन क्या कहता है, बीसवां क्वेश्चन, असामान्यता को परिभाषित करते समय इनमें से किसमें नाखुशी शामिल है? नाखुशी शामिल है। अब इसको समझने के लिए आपको एक चीज़ यहाँ पर अनहैप्पीनेस, अनहैप्पीनेस वर्ड आपको याद रखना है। और अनहैप्पीनेस जो वर्ड है इसके साथ साथ आपको याद रखना क्या, डिस्ट्रेस। जब आपको डिस्ट्रेस होता है, पीड़ा होती है, तो वहाँ पर आप हैप्पी नहीं रहते, क्या रहते हैं, अनहैप्पी रहते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा है, चौथा हो जाएगा इसका। असामान्यता, ये थोड़ा सा हिंदी वर्ड में थोड़ी सी दिक्कत होती है, नाखुशी शामिल है, ठीक है, लेकिन इसका सही जवाब जो अनहैप्पीनेस जो है इसके लिए सही शब्द क्या है, डिस्ट्रेस, यानी कि पीड़ा, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए क्या है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यक्तिगत अंतर नहीं है जो अधिगम को प्रभावित करता है? व्यक्तिगत अंतर नहीं है, क्या पूछा, व्यक्तिगत अंतर नहीं है जो अधिगम को प्रभावित करता है। क्या है, अधिगम को प्रभावित करता है, व्यक्तिगत अंतर नहीं है वो, ठीक है। तो लिंग, ऊंचाई, सामाजिक आर्थिक स्थिति, जाति। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या है, ऊंचाई। ऊंचाई जो है व्यक्तिगत अंतर नहीं है जो अधिगम को प्रभावित करता है। ऊंचाई किसी की छोटी बड़ी हो, कोई सी उस, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, छोटा हो या फिर बड़ा हो, वो अधिगम को प्रभावित करता है या नहीं करता है वो अलग बात है। व्यक्तिगत अंतर नहीं है, लेकिन किसी व्यक्ति की ऊंचाई छोटी है या यदि एक व्यक्ति छोटा है तो ज़रूर नहीं कि वो सोच नहीं सकता अधिगम, ठीक है, वो सोच सकता है। और एक व्यक्ति बहुत लंबा है तो इसका मतलब ये भी नहीं कि वो बहुत ज़्यादा सोचता है या फिर उसके हर, हर एक निर्णय सही होते हैं। तो ये क्या है, ये इसमें कोई व्यक्तिगत अंतर नहीं है। ये क्या है, ऊंचाई जो है वो व्यक्तिगत अंतर नहीं है, ठीक है। तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी रिपीट हो चुका है, इसके पहले भी पूछा जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन कार्यशील स्मृति का हिस्सा नहीं है? क्या है, कार्यशील स्मृति का हिस्सा नहीं है। तो क्या है, central executive, phonological loop, episodic buffer या फिर सेंसरी रजिस्टर। तो कार्य स्मृति इसके पहले भी आपने देखा क्या, वर्किंग मेमोरी, वर्किंग मेमोरी ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, अभी ऑप्शन में देखा था, अब क्वेश्चन में आ गया। तो कार्यशील स्मृति का हिस्सा नहीं है, इसमें पूछा गया क्या है, नहीं है। तो इसका जो सही जवाब होगा वो कौन सा हो जाएगा, संवेदी रजिस्टर। संवेदी रजिस्टर जो है मैंने पहले ही बताया, जब भी आपको मसल्स, जहाँ पर आपकी मसल्स यूज होती हैं वहाँ पर यदि कोई कार्य करने की बात होती है तो वहाँ पर संवेदी रजिस्टर होता है, बाकी जगह पर आपकी कार्यशील स्मृति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेंचमार्क आकलन को यह भी कहा जाता है। बेंचमार्क आकलन को योगात्मक आकलन, निदानात्मक आकलन, आंतरिक आकलन या फिर निर्माणात्मक आकलन। तो बेंचमार्क जो आकलन होता है इसको और किस नाम से जाना जाता है, जाना जाता है आंतरिक आकलन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीसवां क्वेश्चन देखिए, चौबीसवां क्वेश्चन क्या कहता है, चौबीसवां क्वेश्चन कहता है कि एरिक्सन जो है, एरिक्सन के सिद्धांत में उन पहलुओं को आमतौर पर किशोरावस्था के दौरान विकसित करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है और फिर युवा वयस्क अवस्था के दौरान कहा जाता है। यानी आमतौर पर उन पहलुओं को किशोरावस्था के दौरान विकसित, किशोरावस्था के दौरान क्या होते हैं, वो विकसित होते हैं और विकसित करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है और उसके बाद में युवा अवस्था के दौरान उसे वो कहा जाता है।
तो इसमें क्या है, पहचान और मूल विश्वास, पहचान और आत्मीयता, पहचान, अंतरंगता और पहचान, मूल विश्वास और पहचान। तो इसमें सबसे बड़ी आपको चीज़ याद रखनी कि आत्मीयता वर्ड आपको हमेशा मिलेगा, आत्मीयता वर्ड, ठीक है। तो सबसे पहले किशोरावस्था में बालकों को उनकी पहचान दी जाती है, आइडेंटिटी, ठीक है। उसके बाद में उनको आत्मीयता, मतलब जो भी उनकी पहचान बनती है उसके आधार पर उनका नाम दिया जाता है कि किस प्रकार के बालक हैं वो, किस प्रकार के उनके गुण हैं, किस प्रकार के उनके संस्कार हैं, किस प्रकार के वो कार्य कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बच्चे के लिए अनुकूल अधिगम वातावरण में निम्न होगा। एक बच्चे के लिए अनुकूल अधिगम वातावरण में निम्न होगा, शिक्षार्थी अनुशासन, शिक्षार्थी को स्वायत्तता, रैखिक अनावरण या फिर शिक्षक का अधिकार। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? इसका सही जवाब होगा दूसरा, शिक्षार्थी को स्वायत्तता। अनुकूल अधिगम वातावरण, अनुकूल अधिगम वातावरण का मतलब है कि छात्र जैसा चाहें, जैसे चाहें, जैसे करना चाहें वैसे करें, क्योंकि जो भी छात्र होते हैं, जो भी विद्यार्थी होते हैं या फिर जो भी बालक होते हैं, वो हमेशा वैसे माहौल में सीखते हैं जैसे में उनको आज़ादी होती है। कभी भी आपने नहीं पढ़ा होगा या फिर शिक्षा शास्त्र में, बाल विकास में, कि जो भी शिक्षक, जो भी वो शिक्षा होती है वो बाल शिक्षक केंद्रित होती है या फिर पाठ्य पुस्तक केंद्रित होती है। आज के समय जो क्या होती है शिक्षा जो है वो कैसी है, बालक केंद्रित है। जैसी बालक की योग्यता है, जैसी उसकी क्षमता है, जैसी उसकी एज है, उसके आधार पर उसको शिक्षा दी जानी चाहिए, उसके आधार पर उसको हर एक चीज़ मिलना चाहिए। तो इसी प्रकार से अनुकूल अधिगम वातावरण, यानी कि शिक्षक छात्र के हिसाब से जो भी अनुकूल वातावरण है उस प्रकार का वातावरण मिलेगा तो वो हर एक अधिगम पूर्ण करेगा, अच्छे तरीके से सीखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, छब्बीसवां क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी रिपीट हो चुका है। मनोलैंगिक विकास की कौन सी अवस्था में बंध्यकरण चिंता कैस्ट्रो कैस्ट्रेशन एंजाइटी होती है? गुदा में, मौखिक में, या फिर सुसुप्त या फिर लौकिक में। तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? लौकिक हुआ, कौन सा? लौकिक या फिर फैलिक आप कह सकते हैं, इंग्लिश में आपको मिलेगा तो फैलिक मिलेगा, ठीक है। वैसे लौकिक आपको ऑप्शन में मिलेगा ही मिलेगा, हिंदी मीडियम के हैं, यदि इंग्लिश मीडियम के तो आपको फैलिक मिलेगा। तो क्या है, जब भी आपको इस प्रकार के शब्द मिल जाए, क्या है, Contraction anxiety, castration anxiety, castration anxiety या फिर बाध्यकरण चिंता जो है वो कहाँ पर होती है? लैंगिक में होती है या फिर फैलिक में, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्ताईसवां क्वेश्चन। आई होप आप सभी को एंजॉय अच्छा लगा होगा वीडियो देख करके, काफ़ी क्वेश्चन आपको क्लियर होंगे। बहुत सारे बच्चे बहुत होशियार हो चुके हैं, बीस पच्चीस पच्चीस नंबर उनके आते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे जो हैं उनके बीस आने ही मुश्किल हो जाते हैं, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस की है, जब मैं एग्जाम देता था तब मुझे भी ऐसे ही लगता था। जब मैंने लेकिन जब कम से कम तीस तीस चालीस चालीस एक एक सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर लगाए और उसके बाद में ओल्ड क्वेश्चन पेपर लगाए, तब जा कर के मेरी जो है वो स्टडी कंप्लीट हुई थी। यहाँ पर आई आप लोगों को जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन पूछे मैंने, उनके कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए उसका सही जवाब क्या है। बाद के रिश्तों के लिए पूर्वाभ्यास कहा जाता है, ये क्वेश्चन है सत्ताईसवां, बाद के रिश्तों के लिए पूर्वाभ्यास कहा जाता है। विकासात्मक समाजीकरण, द्वितीयक समाजीकरण, प्राथमिक समाजीकरण, प्रत्याशात्मक समाजीकरण। तो क्या है इसको बाद के रिश्तों के लिए पूर्व अभ्यास कहा जाता है। वो क्या है? एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन। एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन जैसे कि आपने देखा हो कभी यदि या पुलिस के इसमें कभी गए हो या फिर कोर्ट कचहरी के उसमें, तो आपको एक एंटीसिपेटरी बेल करनी पड़ती है ताकि बाद में क्या है आसानी से आप उसको क्लेरिफाई कर सकें, अपने जो है अपना पक्ष रख सकें पहले जेल में जाने से पहले। तो क्या है एंटी प्रत्याश प्रत्याशात्मक समाजीकरण, जी इसका क्या है बाद के रिश्तों के लिए पूर्वाभ्यास कहा जाता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईसवां क्वेश्चन, देखिए क्या कहता है क्वेश्चन। वंचित समूहों के बच्चों को अच्छा पोषण, अच्छी स्वास्थ्य देखभाल तक पहुंच और खाली स्थान के अवसरों की संभावना कम होती है। जो वंचित समूह के बच्चे होते हैं उनके ना तो अच्छा पोषण मिलता, ना अच्छी स्वास्थ्य देखभाल मिलती है और ना ही इन चार में से कोई एक मिल पाता है। इसकी क्या है संभावना कम होती है, होती रहे ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही नहीं होती है, संभावना कम होती है खेलने की, सीखने की, अध्ययन की या फिर आनंद की। तो सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है यहाँ पर अध्ययन, सीखने की क्या है उनको अवसर बहुत कम मिलते हैं या फिर अवसर मिलने की कम संभावना होती है। तो दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है तो इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। यदि आपका गलत हुआ है तो सही हुआ तो बहुत अच्छी बात है। एक शिक्षक अपनी प्रतिक्रिया में असफलता शब्द को प्रतिस्थापित कर सकता है बुद्धि की कमी के कारण, अयोग्यता के कारण, अधिगम अक्षमता के कारण या फिर अधिगम में उभरने के कारण। तो असफलता शब्द को प्रतिशब्द प्रतिस्थापित कब कर सकता है? जब उस अधिगम में क्या होगा, उभर आएगा, अधिगम में उभरना होगा। जब उस अधिगम में उभरेगा तब जाकर के वो असफलता शब्द को दूर कर पाएगा, यानी प्रतिस्थापित कर पाएगा। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, चौथा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्या है? एक छात्र बच्चों में नहीं सीख पा रहा है, एक छात्र कक्षा में नहीं सीख पा रहा है क्योंकि उसका पालतू पशु ठीक नहीं है, अधिगम को प्रभावित करने वाला सबसे संभावित कारण है। क्या है? अभ्यास की कमी, प्रतिकूल भावनात्मक स्थिति, नींद की कमी या फिर पोषण की कमी। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। जिस भी कैंडिडेट का सही जवाब होगा इसके, इसके बाद में जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी बाल विकास की, उस वीडियो में उस कैंडिडेट का नाम अनाउंस किया जाएगा। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया हो। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। किसी प्रकार का सवाल है तो वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।